स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel THE MASTER पर। हम लोग अपनी आगामी परीक्षा खंड शिक्षा अधिकारी के अंतर्गत गणित विषय की तैयारी कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने आयतन चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लगाए थे। आज हम लोग उसी के आगे हम स्टार्ट करते हैं। तो आइए देखते हैं आयतन चैप्टर के ग्यारहवां प्रश्न। तो ग्यारहवां प्रश्न हमारा है, एक बेलनाकार टंकी की धारिता 924 घन मीटर है तथा इसका व्यास 14 मीटर है। ऐसी स्थिति में हमें टंकी की गहराई क्या होगी ये निकालना है। टंकी की गहराई मतलब हमें ऊंचाई ही निकालना है। गहराई ऊंचाई एक ही चीज़ होती है और धारिता मतलब होता है आयतन। तो धारिता का मान दिया गया है 924 घन मीटर और व्यास हमारा दिया है 14 मीटर। तो व्यास अगर 14 मीटर है तो त्रिज्या इसकी आधी होती है, यानी 7 मीटर होगा। तो हम लोगों का जो मात्रक है वो बराबर एक ही है पूरे प्रश्न में, इसलिए मात्रक बार बार लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और धारिता का मतलब होता है उस टंकी में कितना पानी आता है, यानी कि पानी कितना पानी आता है इसी को तो हम आयतन कहते हैं। तो धारिता का मतलब आयतन दिया गया है। और टंकी कैसी है? बेलनाकार। तो बेलनाकार टंकी यानी कि पाई आर स्क्वायर एच। तो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच और पाई आर स्क्वायर एच का मान आपको दिया गया है 924, जहाँ पर आपको आर का मान पता है, एच यानी ऊंचाई आपको निकालना है। गहराई ऊंचाई हमारे लिए एक ही चीज़ होती है। अगर नीचे से नापेंगे तो वो ऊंचाई कहलाएगी, अगर ऊपर से हम लोग नीचे नापेंगे तो हमारी गहराई कहलाती है। सारे मान आपको दिए गए हैं, आप क्वेश्चन में रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर का मान आपको सात दिया है, स्क्वायर है यानी सात का आप दो बार गुणा करेंगे, एच आपको निकालना है और यहाँ है आपका नौ सौ चौबीस। ठीक है, ये वाला सात इस सात से कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको आप ग्यारह से कैंसिल आउट करिए, ग्यारह से ये दो बार, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह से इसे कैंसिल करेंगे, ग्यारह आठ अट्ठासी, चार बचेगा, ग्यारह चौके चवालीस। अब सात से इसको कैंसिल आउट करते हैं तो यहाँ नीचे लिखते हैं सात एकम सात, एक बचेगा चौदह हो जाएगा, सात दूनी चौदह, दो बार जाएगा, यहाँ दो बचा है, यहाँ बारह बचा है, दो से बारह कैंसिल आउट करेंगे तो हमारा बचेगा छः और यहाँ बचा है सिर्फ एच, तो एच की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी छः। तो ऑप्शन नंबर बी में आपका छः मीटर आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। ठीक है, प्रश्न सिर्फ प्रश्न को समझना था और हमें जो पाई आर स्क्वायर एच बेलन के आयतन होता है उसका फार्मूला रख के मान निकाल लेना था। चलिए हम लोग अपने अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। तो बारहवां नंबर का प्रश्न है, एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई चालीस सेंटीमीटर है, तो इसमें भी लंबवृत्तीय बेलन है तो उसकी एच की वैल्यू दी गई है चालीस सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं, तथा आधार की त्रिज्या यानी आर की वैल्यू दिया गया है 1.75 सेंटीमीटर। ये आपको एच और आर दोनों के मान दिए दिए गए हैं, तो बेलन के संपूर्ण पृष्ठ तथा वक्र पृष्ठ में अंतर क्या होगा ये निकालना है। अब ध्यान दीजिए, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ और वक्र पृष्ठ होता क्या है, उन दोनों का अंतर निकालना है। अंतर किसका निकालना है? अंतर निकालना है संपूर्ण पृष्ठ संपूर्ण पृष्ठ और माइनस के वक्र पृष्ठ, इसका अंतर निकालना है। तो बेलन का जो संपूर्ण पृष्ठ होता है वो हमारा होता है two pi R H, two pi R और एच प्लस आर, ये हमारा संपूर्ण पृष्ठ होता है। और वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच, ये हमारा वक्र पृष्ठ होता है। अगर हम इसको ओपन करेंगे तो हमारा हो जाएगा टू पाई आर एच और प्लस में इसका गुणा आर में भी होगा तो two pi R square, two pi R R R का गुणा होगा आर स्क्वायर, यहाँ प्लस का चिन्ह है और ये ब्रैकेट लगा हुआ है। तो संपूर्ण पृष्ठ का फार्मूला होता है two pi R H plus R और माइनस वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है टू पाई आर एच और ये माइनस लिखेंगे टू पाई आर एच। तो यहाँ ये वाली वैल्यू ये वाली वैल्यू सेम है इसलिए कट जाएगा और हमारा सिर्फ बचेगा टू पाई आर स्क्वायर. यानी कि इस प्रश्न में समझने वाली बात ये थी कि आपको ऊंचाई का मान दिया गया है, त्रिज्या का मान दिया गया है और अंतर पूछ रहा है संपूर्ण पृष्ठ और वक्र पृष्ठ का, तो आपको सिर्फ टू पाई आर स्क्वायर का मान निकालना है। ठीक है, ये इसमें समझने वाली बात है, बाकी तो प्रश्न सिंपल ही है, उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो अब इसका मान रखना है टू और पाई का मान होता है बाईस बटे सात और आर स्क्वायर, आर का मान आपका <clears throat> एक सौ पचहत्तर है तो वन पॉइंट सेवन फाइव है। इसमें आप क्या करेंगे, जीरो हटा देंगे और नीचे सौ लिख देंगे। जीरो हटा के जीरो के बाद दो अंक है यानी कि नीचे सौ आ जाएगा और फिर एक सौ पचहत्तर बटे सौ, तो आर स्क्वायर है यानी त्रिज्या का मान दो बार लिखना था। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए आप इसको इसको कैंसिल आउट करिए, सात से इसे कैंसिल कर, करते हैं, सात दूनी चौदह बचेगा तीन और सात पन्ना पैंतीस, पच्चीस से इस सौ को कैंसिल करेंगे तो पच्चीस चौके सौ। ठीक है, दो से इसको कैंसिल करेंगे दो बार और दो से इसे कैंसिल करेंगे ग्यारह बार, यानी ग्यारह का यहाँ ग्यारह बचा है, यहाँ एक सौ पचहत्तर बचा है, तो ग्यारह का एक सौ पचहत्तर में आपको गुणा करना है। तो चलिए गुणा करना है, गुणा कर देते हैं। तो ग्यारह पच्चीस पचपन के पाँच हासिल आएगा पाँच, और ग्यारह का पहाड़ा सात में ग्यारह सते सतहत्तर और सतहत्तर पाँच आपका बयासी के दो हासिल आएगा आठ, ग्यारह एकम ग्यारह का पहाड़ा एक में यानी ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस। ठीक है, और नीचे सौ रहेगा तो नीचे सौ रहेगा तो पीछे से दो अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, यानी आपका आंसर होगा उन्नीस दशमलव दो पाँच। तो उन्नीस दशमलव दो पाँच ऑप्शन नंबर सी में आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। इस पर टिक लगा के हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। तो हम लोग जो प्रश्न कर रहे हैं वो इस हिसाब से कर रहे हैं कि जैसे आपको पेपर में सॉल्व करना है। ठीक है, तो हिसाब ये आपके समझने के लिए था। अगर अंतर पूछा जाए संपूर्ण पृष्ठ और वक्र पृष्ठ का तो सिर्फ आपको टू पाई आर स्क्वायर का मान रखना है, बाकी ये सारी चीज़ें समझना था, सिर्फ आपको इतना ही क्वेश्चन पेपर में लिखना था। क्लियर। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हमारा तेरहवां नंबर का प्रश्न है, 16 सेंटीमीटर ऊंचे एक ठोस शंकु के आधार की परिधि 33 सेंटीमीटर है। तो इसमें भी शंकु की बात कर रहा है। शंकु हमारा इस कुछ इस टाइप का होता है और ये हमारी शंकु की ऊंचाई होती है, ये हमारी त्रिज्या आर होती है और परिधि ये होती है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो ऊंचाई इस शंकु की दी गई है, एच एच का मान दिया गया है 16 सेंटीमीटर, क्लियर। और आधार की परिधि, परिधि का मान दिया गया है कितना, 33 सेंटीमीटर। तो पूरे प्रश्न में एक ही मात्रक है, इसलिए बार बार आपको सेंटीमीटर या मीटर मात्रक लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पूरे प्रश्न में एक ही मात्रक है। तो जब भी क्षेत्रफल या आयतन का प्रश्न लगाते हैं, अगर पूरे प्रश्न में एक ही मात्रक है तो बार बार मात्रक पर ध्यान नहीं देते हैं, सिर्फ अपनी वैल्यू पर ही ध्यान देते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब परिधि का फार्मूला कितना होता है? परिधि हमारा होता है टू पाई आर. जो वृत्त की परिधि होती है वही शंकु के आधार की परिधि होती है। तो टू पाई आर, तो यहाँ हम परिधि two pi r, two pi r का मान दिया गया है तैंतीस, तो इससे हम आर की वैल्यू निकाल लेते हैं। दो गुणे पाई का मान बाईस बटे सात और आर तो हमें निकालना ही है बराबर तैंतीस, इन दोनों को ग्यारह से कैंसिल आउट करते हैं, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिहाई तैंतीस, तो अब कटेगा नहीं तो सात का तीन में गुणा होगा, सात त्रिक इक्कीस और दो का दो में गुणा होगा, दो दूनी चार, तो आर की जो हमारा मान रहेगा वो इक्कीस बटे चार रहेगा। अब हमें निकालना क्या है, आगे हम पढ़ेंगे शंकु के, शंकु का आयतन कितना घन सेंटीमीटर है, यानी कि हमें आयतन निकालना है शंकु का। और शंकु का आयतन क्या होता है, जो बेलन का आयतन होता है उसी का एक तिहाई शंकु का आयतन होता है। तो पाई आर स्क्वायर एच बेलन का आयतन होता है, उसी का एक तिहाई शंकु का आयतन होता है। इसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा वन बाई थ्री। पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर स्क्वायर यानी आर का मान दो बार लिखना है, आर का मान आप ये निकाल चुके हैं इक्कीस बटे चार गुणे इक्कीस बटे चार, और एच का मान आपके प्रश्न में दिया गया है सोलह, इसी को आपको सॉल्व करना है। ठीक है, तो इसी को सॉल्व कर लीजिए। चलिए करते हैं सॉल्व। ये चार चार का गुणा होगा, चार चौके सोलह होगा और सोलह ऊपर है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। सात का तीन में गुणा होगा, सात त्रिक इक्कीस होगा, इक्कीस ऊपर है, कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर एक बार हम लोग विकल्प पर ध्यान देते हैं। पहले यहाँ पर इकाई का अंक देख लेते हैं। इकाई का अंक यहाँ दो है, यहाँ एक है, दो का एक में गुणा करेंगे तो हमारा पीछे आएगा दो। तो क्या किसी विकल्प में पीछे दो आ रहा है? तो हाँ, सिर्फ विकल्प बी है इसमें पीछे दो आ रहा है, यानी कि विकल्प बी पर हम लोग टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। आप इक्कीस का बाईस में गुणा भी कर सकते हैं, अथवा इकाई के यहाँ आप जब विकल्प देखेंगे तो सारे विकल्प में इकाई का अंक अलग अलग है, तो ऐसी कंडीशन में इकाई के अंक का ही गुणा करके सिर्फ आप अपना ऑप्शन चेक कर सकते हैं और उस पर टिक लगा के अपन आगे बढ़ लेंगे। इसको सॉल्व करने की आगे कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए हम लोग चौदहवां प्रश्न करते हैं। तो चौदह नंबर का प्रश्न है, एक बक पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो बक पृष्ठ है, तो बक पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है उसका मान दिया गया है छब्बीस बावन पाई। ठीक है, और आपसे अगला मान दिया गया है तथा आयतन, इसके आयतन का भी मान दिया गया है आयतन का मान कितना दिया गया है? चार सौ पचास चौरासी पाई। क्लियर? घन सेंटीमीटर है तो बेलन की ऊंचाई हमें एच का मान निकालना है। और ये किसकी बात कर रहा है? आ, ये बात कर रहा है बेलन का, तो हमें सारे फार्मूले बेलन के लगाना है। ये बात कर रहा है बेलन का, तो बेलन का वक्र पृष्ठ आपको याद होगा, बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होता है? टू पाई आर एच ये होता है। और यहाँ पर मान दिया गया है छब्बीस बावन पाई, तो यहाँ पाई की वैल्यू नहीं रखना है क्योंकि यहाँ पाई है यहाँ पाई है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। दो का इसमें भाग कर देंगे तो आर एच बराबर दो का जब भाग करेंगे दो एकम दो, दो तिहाई तिहाई छः, दो एकम दो, दो छक्के बारह, आर एच बराबर कितना आ जाएगा? वन थ्री टू सिक्स। तो ये इसको समीकरण नंबर एक मान लीजिए। अब बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच, ये बेलन का आयतन होता है। और ये आपको मान दिया दिया कितना है? चार सौ पचास चौरासी पाई। तो यहाँ भी पाई से ये वाला पाई कैंसिल हो जाएगा और आर स्क्वायर एच बराबर मान आ जाएगा चार सौ पचास चौरासी। ठीक है, तो ये आपका समीकरण नंबर कितना हो गया? दो। ये थोड़ा बड़ा प्रश्न है, कैलकुलेटिव प्रश्न है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा इसमें। अब इसमें आपको h का मान निकालना है, लेकिन h का मान हम डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं, पहले r का मान निकलेगा तब हमारा h का मान निकलेगा, क्योंकि अगर यहाँ पर हम r के मान रखेंगे तो समीकरण बहुत बड़ा हो जाएगा, इसका वर्ग करना पड़ेगा। ठीक है, इसलिए आप क्या करिए कि समीकरण दो में समीकरण एक का भाग कर दीजिए, यानी समीकरण दो ऊपर लिख के समीकरण एक नीचे लिख के उसका भाग कर देंगे। तो चलिए करते हैं। तो समीकरण दो आर स्क्वायर एच और यहाँ पर क्या लिखेंगे हम नीचे आर एच, इस तरफ ऊपर क्या लिखेंगे four five zero eighty four, नीचे क्या है वन थ्री टू सिक्स। इसको हम लोग कैंसिल आउट करेंगे और यहाँ पर तो एच एस कैंसिल हो गया हो जाएगा, एक आर एक आर से कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ आपका बचेगा, कहाँ लिखते हैं यहाँ लिख देते हैं, सिर्फ आपका आर बचेगा। क्लियर। और इसको आप सत्रह से कैंसिल आउट कर लीजिएगा तो पूरा पूरा ये थर्ट थर्टी फोर बार कब जाएगा आंसर, तो आर का मान आ जाएगा थर्टी फोर। ठीक है, अभी हमारा एच का मान नहीं आएगा। एच का लोगों का पहला समीकरण था आर एच बराबर वन थ्री टू सिक्स, हम हमारा पहला जो समीकरण था वन थ्री टू सिक्स पहला समीकरण था, इसमें आर का मान रख दीजिए तो चौंतीस इंटू एच बराबर वन थ्री टू सिक्स, H बराबर क्या हो जाएगा वन थ्री टू सिक्स, नीचे आ जाएगा चौंतीस का भाग करेंगे, इसको आप सत्रह से कैंसिल आउट कर लेंगे तो आपका आंसर डायरेक्ट आप कैंसिल आउट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा उनतालीस सेंटीमीटर। तो उनतालीस सेंटीमीटर आपके ऑप्शन बी में आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका। हम लोग अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो पंद्रह प्रश्न हमारा है, एक बेलन के पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल दस छप्पन है। पार्श्व पृष्ठ मतलब होता है बक पृष्ठ, तो आपका बक पृष्ठ ये दिया गया है, कितना दिया गया है दस छप्पन। क्लियर। और आगे लिखा है तथा उसकी ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है, ऊंचाई यानी एच की वैल्यू दिया गया है 16 सेंटीमीटर। तो पूरे प्रश्न में मात्रक एक ही है तो बार बार मात्रक लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपको निकालना है बेलन का आयतन निकालना है और ये सारी बात हो रही है बेलन की, इसलिए पूरे प्रश्न में हम लोग बेलन के ही फार्मूले लिखेंगे। तो बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच, यहाँ इसमें आप इसका मान दिया गया है दस छप्पन, आप यहाँ से पहले आर का मान निकाल लेंगे, उसके बाद हम लोग आयतन का फार्मूला लगा के आयतन निकाल लेंगे। तो चलिए मान रखते हैं, टू पाई का मान है बाईस बटे सात, आर तो हमें निकालना ही है, एच हमारे प्रश्न में दिया गया है सोलह और कितना है दस छप्पन। इसको कैंसिल आउट करते हैं, हम लोग ग्यारह से कैंसिल करते हैं तो ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह नम्मा निन्यानवे, छः बचेगा, ग्यारह छक्के छाछठ। सोलह से इसे कैंसिल करते हैं, सोलह पंचे अस्सी, सोलह छक्के छियानवे, ये दो बचा है, दो से छः को कैंसिल आउट कर देते हैं थ्री टाइम्स, तो आर बराबर हमारा हो जाएगा, अब कुछ कैंसिल होने के लिए बचा नहीं है, सात तो तीन का तिर्यक गुणा होगा तो इक्कीस हो जाएगा और यहाँ पर नीचे दो आ जाएगा, तो आर बराबर इक्कीस बटे दो रहेगा। अब हमें मान किसका निकालना था, मान हमें आयतन का निकालना था, तो बेलन में आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो चलिए मान रख देते हैं और हम लोग इसका वैल्यू निकाल लेते हैं। तो पाई का मान रखना है बाईस बटे सात, आर स्क्वायर, आर का मान आपने निकाला है इक्कीस बटे दो, स्क्वायर है इसलिए इसका दो बार वर्ग करेंगे, और एच का मान तो प्रश्न में दिया गया है, दिया गया है सोलह। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सात से तीन बार कटेगा, सात के इक्कीस, दो का दो में गुणा होगा चार हो जाएगा, और चार से हम लोग इस सोलह को कैंसिल आउट करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा। ठीक है, अब आगे कुछ बचा है तो आगे तो कुछ नहीं बचा है सॉल्व करने के लिए, तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। अब इसको सॉल्व करते हैं तो बाईस गुणे, चलिए यहाँ चार है, यहाँ इक्कीस है, यहाँ बारह है, तो चार का तीन में गुणा करते हैं, चार तीन बारह और बारह के इक्कीस में गुणा करते हैं, तो बारह एकम बारह, बारह के दो हासिल आएगा एक, बारह दूनी चौबीस, एक पच्चीस। यानी कि आपको आ, क्या करना है कि यहाँ बाईस का दो सौ बावन में गुणा करना है। अब एक बार ऑप्शन देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ इकाई का अंक दो है, यहाँ इकाई का अंक दो है, दो का दो में गुणा करेंगे तो चार आ रहा है हमारा इकाई का अंक। तो ऐसी कंडीशन में एक बार ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन में आपका दो जगह चार आ रहा है पीछे, इसलिए आपको इसको गुणा करना ही पड़ेगा। तो चलिए गुणा करते हैं, दो का दो का इसमें गुणा करते हैं, दो का इसमें गुणा करेंगे चार आएगा, दो पंचे दस और दो दूनी चार एक पाँच, फिर दो का गुणा करेंगे तो फोर जीरो फाइव, ठीक है, चार चार यहाँ पाँच यहाँ पाँच, यानी आपका आंसर पचपन चवालीस आएगा। पचपन चवालीस आपका ऑप्शन नंबर सी है। ऑप्शन नंबर सी पर हम लोग टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हमारा सोलह नंबर का प्रश्न है कि एक गोले का आयतन दिया गया है, तो आपको गोला है और गोले का आयतन आपको दिया गया है। आयतन कितना है, four eight five one, four eight five one और घन सेंटीमीटर है। गोले गोले का संपूर्ण पृष्ठ आपको निकालना है, तो मात्रक एक ही है, बार बार मात्रक लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गोले का आयतन कितना होता है, फार्मूला Four by three pi r cube बराबर फोर एट फाइव वन। ये आपको वैल्यू दी गई है। इस वैल्यू को सॉल्व करके पहले आर का मान आप निकाल लेंगे, आर का मान आ जाएगा तो देन आप संपूर्ण पृष्ठ का फार्मूला लिख के आप वैल्यू निकाल लेंगे। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो चार बटे तीन पाई का मान होता है बाईस बटे सात और यहाँ आर क्यू बराबर four eight five one. Cancel out किससे करें? ग्यारह से कैंसिल करते हैं, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह किससे कैंसिल करते हैं? ग्यारह चौके चवालीस, चार बचेगा, हो जाएगा पैंतालीस, फिर ग्यारह चौके चवालीस, एक बचेगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ठीक है, और तो कुछ कटेगा नहीं, तो आर क्यू बराबर हो जाएगा, यहाँ सात और तीन गुणा होगा तो इक्कीस होगा गुणे फोर फोर वन, और नीचे क्या है चार दूनी आठ, ठीक है, तो आर क्यू बराबर, अब यहाँ देखिए ये इक्कीस, ये वाला इक्कीस और इकतालीस, चार सौ इकतालीस को हम लोग लिख सकते हैं इक्कीस गुणे इक्कीस, और आठ को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो। तो ऐसी कंडीशन में आर बराबर हमारा कितना हो जाएगा, तो वर्ग में हम लोग दो दो संख्याओं का जोड़ा बनाते हैं और घन में तीन तीन संख्याओं का जोड़ा बनाते हैं। जब तीन संख्याओं का जोड़ा बनाएंगे तो यहाँ से इक्कीस निकल के आएगा, जब यहाँ से तीन संख्याओं का जोड़ा बनाएंगे तो हमारा दो निकल के आएगा, तो यानी आर का मान इक्कीस बटे दो आपका निकल आएगा, ठीक है। अब हम लोग अपना आगे बढ़ते हैं और हमसे पूछा गया है गोले का संपूर्ण पृष्ठ। तो संपूर्ण पृष्ठ का, गोला का संपूर्ण पृष्ठ होता है फोर पाई आर स्क्वायर. ध्यान रखिएगा, गोले का संपूर्ण पृष्ठ फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर हम फोर पाई आर स्क्वायर में वैल्यू पर पुट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए वैल्यू का मान रखते हैं। फोर पाई का मान है बाईस बटे सात और आर स्क्वायर यानी इसका, इसको दो बार लिखना है, इक्कीस बटे दो गुणे इक्कीस बटे दो, ठीक है। ये दो से दो में गुणा होगा तो चार हो जाएगा और ये वाला चार आपको कैंसिल हो जाएगा। सात से इसका गुणा होगा तो सात तिरके इक्कीस होगा और ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब हम लोग इकाई का मान पहले चेक करते हैं। तीन का एक में गुणा करेंगे तीन आएगा और तीन का दो में गुणा करेंगे छः आएगा, यानी इकाई का अंक हमारा छः आना चाहिए और छः तो सभी ऑप्शन में आ रहा है, इसलिए हमें गुणा ही करना पड़ेगा। तो चलिए कोई बात नहीं, गुणा करते हैं। तीन का इसमें गुणा करेंगे तीन दूनी छः और तीन दूनी छः गुणे इक्कीस। अब इक्कीस का इसमें गुणा करना है तो एक का गुणा कर देंगे तो छाछठ आएगा, दो का इसमें गुणा करेंगे तो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह एक तेरह, तो यानी छः आठ तीन एक, एक हज़ार तीन सौ छियासी आपका आंसर है, एक हज़ार तीन सौ छियासी। ये ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही रहेगा। हमारा आज का सत्रह प्रश्न, सत्रहवां नंबर का प्रश्न है कि एक घनों के आयतनों का अनुपात, तो ये आयतन का अनुपात दिया है और किस तरह के आयतन, जो घन है उनके आयतनों का अनुपात दिया गया है। कितना दिया गया है, आठ अनुपात सत्ताईस, ठीक है। तो हमें निकालना है इनके संपूर्ण पृष्ठों के क्षेत्रफलों का क्या अनुपात होगा। तो ध्यान दीजिएगा, जब घन में आयतन का अनुपात दिया हो यानी आठ अनुपात सत्ताईस, तो आयतन का मतलब होता है ए क्यू, भुजा का क्यू, ठीक है। तो भुजा यानी ए का अनुपात क्या होगा, ए क्यू का अनुपात दिया है कि भुजा का अनुपात निकालना है, यानी कि इसका घनमूल लेंगे, तो घनमूल कितना लेंगे, दो अनुपात आ जाएगा तीन, ठीक है। तो ये किसका अनुपात हो गया, भुजा का अनुपात हो गया, क्लियर। अब हमारा संपूर्ण पृष्ठ, तो संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ में क्या होता है, जो घन का संपूर्ण पृष्ठ होता है सिक्स ए स्क्वायर होता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा यहाँ जो सिक्स होता है ये अनुपात में कट जाता है, क्योंकि अनुपात में जो कॉमन चीज़ें होती हैं वो कैंसिल आउट हो जाती हैं, तो हमें सिर्फ ए स्क्वायर से ही मतलब है, ठीक है। संपूर्ण पृष्ठ हमारा सिक्स ए स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ छः अचर संख्या होती है जो कि दोनों में रहेगा तो वो कट कैंसिल आउट हो जाएगा, उससे हमारा कोई मतलब नहीं होता। तो हमें सिर्फ ए स्क्वायर से ही मतलब होता है, यानी ए को, ए का मान आपको पता है दो अनुपात तीन, तो ए स्क्वायर निकालना, तो इसका जब स्क्वायर करेंगे तो चार अनुपात नौ आ जाएगा, यही आपके आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको इस तरह सॉल्व करना है कि आयतन का अनुपात दिया है तो पहले भुजा का अनुपात घनमूल करके निकाल लीजिए, फिर चाहे संपूर्ण पृष्ठ पूछे या बक पृष्ठ पूछे उसका आप स्क्वायर कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो चार अनुपात नौ आपका आंसर है, चार अनुपात नौ ऑप्शन नंबर डी में आ रहा है, इस पर टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। चलिए देखते हैं हम लोग अपना अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन। तो अट्ठारहवां नंबर का प्रश्न कह रहा है कि बेलन की ऊंचाइयों का अनुपात पाँच अनुपात चार है तथा इनकी त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है, इनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो हमें अनुपात बन बताना है आयतन का, ठीक है। तो यहाँ हम लोग पहला लिख देते हैं और अनुपात यहाँ हम लोग दूसरा लिख देते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से एक बार पढ़ के समझ लीजिएगा कि जो पहला बेलन है उसमें ऊंचाइयों का अनुपात पाँच और चार दिया है, यानी पाँच पहले का है और चार दूसरे का है ऊंचाई, और पहले की त्रिज्या दो है और दूसरे की त्रिज्या तीन है, ये आपके प्रश्न में दिया गया है, ठीक है। और ये बेलन की बात कर रहा है तो बेलन का जो फार्मूला होता है आयतन का पाई आर स्क्वायर एच, ये आपको मान रखना है, ठीक है। तो पहले में मान रखेंगे तो यानी कि पहले के लिए पाई आर स्क्वायर एच और दूसरे के लिए भी पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई तो दोनों में है, पहले ही कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आर स्क्वायर का मान रखना है, तो अब आर स्क्वायर यानी त्रिज्या पे आते हैं, तो पहले की त्रिज्या दो है तो दो का यहाँ वर्ग करना है, तो यहाँ दो का वर्ग करेंगे तो दो गुणे दो रहेगा, क्लियर। और पहले के लिए ऊंचाई का मान कितना है पाँच, आपके प्रश्न में साफ साफ लिखा है, ठीक है, पाँच अनुपात चार यानी कि पाँच पहले का है और चार दूसरे का है। अब दूसरे पे आते हैं, दूसरे की त्रिज्या कितनी है, दो अनुपात तीन थी तो तीन दूसरे की त्रिज्या थी, यानी कि तीन गुणे तीन आर स्क्वायर करेंगे, यानी तीन त्रिज्या का मान दो बार रखेंगे। और एच का मान कितना है इसमें चार, ठीक है। अब इसमें जो कैंसिल आउट होगा उसको कैंसिल आउट कर देंगे, बाकी हमारा आंसर आ जाएगा। यहाँ दो दूनी चार और ये चार कैंसिल हो गया तो यहाँ बचा पाँच और यहाँ तीन त्रिक का नौ, यानी कि हमारा आंसर आ रहा है पाँच अनुपात नौ, ठीक है। तो इस तरह के जो अनुपात वाले प्रश्न होंगे उसमें डायरेक्ट आप अनुपात का मान रखेंगे, जो कटने वाला होगा कट जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा अठारहवां क्वेश्चन था, पाँच अनुपात नौ हमारा ऑप्शन नंबर डी है, इस पर टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। चलिए देखते हैं अपने उन्नीसवें नंबर के प्रश्न पर। तो हमारा उन्नीसवें नंबर का प्रश्न कह रहा है, एक गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल और उसके परिगत बेलन के वक्र पृष्ठ का अनुपात क्या होगा। तो भैया पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब मतलब होता है वक्र पृष्ठ, और ये किसकी बात कर रहा है, गोले की, ठीक है। तो गोले का वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ दोनों के लिए एक ही फार्मूला होता है, pi r four pi r square, ठीक है। तो गोले का वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ एक ही फार्मूला होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. अब इसमें एक बार चित्र समझ लीजिएगा कि ये आपका गोला दिया गया है और इसके बाहर एक आपको बेलन बनाया गया है, इसके परिगत, परिगत मतलब इसके बाहर इस तरीके से, ठीक है। ये आपकी बेलन की ऊंचाई हो गई एच, ये आपकी बेलन की त्रिज्या हो गई आर, और यही जो ऊंचाई है ये गोले का व्यास है, तो गोले की त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक एच हो गई, आर हो गई, ठीक है। अब बात को ध्यान से समझिएगा, हमें दोनों का अनुपात निकालना है, तो एक पर एक तरफ लिखना है वक्र पृष्ठ, पहले यहाँ समझ लेते हैं, और किसका वक्र पृष्ठ, गोले का, और बेलन का वक्र पृष्ठ, और दूसरी तरफ लिखना है वक्र पृष्ठ किसका, बेलन का, ठीक है। तो गोले का वक्र पृष्ठ होता है फोर पाई आर स्क्वायर, बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई, और चूंकि ये बेलन बड़ा है इसलिए कैपिटल आर और कैपिटल एच लिख देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ कैपिटल आर और कैपिटल एच की वैल्यू क्या होगी, यही हमें निकालना है। तो देखिए कैपिटल आर की ये बेलन के लिए अगर हम लोग निकालेंगे तो यहाँ से यहाँ तक कैपिटल आर होगा, बेलन की त्रिज्या, और बेलन की ऊंचाई ये कैपिटल एच होगी, इसको एच मान लेते हैं, कैपिटल एच होगी। एच की वैल्यू क्या है, एच की वैल्यू इस, इस अंदर जो गोला बना है उसके व्यास के बराबर, देखिए ये एच और ये एच बराबर है, तो ये क्या है, और जो आपके अंदर गोला बना है उसका व्यास है। तो हमारे एच की जो वैल्यू है वो व्यास यानी टू आर, त्रिज्या का दोगुना व्यास के बराबर है, और जो आपके बेलन की त्रिज्या आर है वो आपके अंदर वाले गोले की त्रिज्या आर के बराबर है, ठीक है। तो दो चीज़ें आपको समझ में आई कि जो बेलन की ऊंचाई है वो अंदर वाले गोले के व्यास के बराबर है, यानी एच बराबर टू आर है, और जो हमारे बाहर वाले बेलन है उसकी त्रिज्या और अंदर वाले गोले की त्रिज्या दोनों बराबर हैं, यानी कैपिटल आर और स्मॉल आर बराबर हैं। यही वैल्यू हम रख देंगे, हमारा ऑप्शन आ जाएगा। तो पहले तो पाई से पाई से आप कैंसिल आउट कर दीजिए, दो से यहाँ दो कैंसिल कर दीजिए, अब जो बचा है उसका मान रख लीजिए, दो गुणे आर स्क्वायर अनुपात, ये अनुपात का निशान है, अनुपात यहाँ बचा है आर, आर का मान तो आर ही है और एच का मान कितना है टू आर, ये अभी अभी आपने निकालना है। तो ये देखिए ये आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर है, कैंसिल आउट हो गया, दो से दो कैंसिल आउट हो गया, कुछ नहीं बचा। यहाँ कितना बचा है एक, इधर कितना बचा है एक, यानी कि आपका जो आंसर आ रहा है एक अनुपात एक। तो एक अनुपात एक कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। आप सी पर टिक लगाएंगे और आगे बढ़ जाएंगे। आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, तो हमारा बीस नंबर का प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है, एक गोलक का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल एट पाई है। गोलक मतलब होता है गोला, और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब होता है संपूर्ण पृष्ठ। तो संपूर्ण पृष्ठ आपको दिया गया है, कितना दिया गया है, एट पाई। अब गोले का संपूर्ण पृष्ठ आपको याद होना चाहिए कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर ये होता है, इसकी वैल्यू दिया गया है एट पाई। तो पाई से ये पाई कैंसिल आउट हो गया। अब आपको ये चार से इसको कैंसिल करिए तो दो बार कैंसिल होगा, तो आर स्क्वायर बराबर आ गया दो, तो आर बराबर इसका रूट लेंगे तो रूट टू आ जाएगा, तो आर की वैल्यू हो गई कितना, रूट टू। तो गोले का आपको आयतन निकालना है, तो आपको आयतन निकालना है और किसका निकालना है, गोले का। गोले का आयतन क्या होता है, four by three pi r cube, ये आपके गोले का आयतन होता है। इसमें आप मान रख देंगे तो चार बटे तीन, पाई का मान नहीं लिखना है क्योंकि सारे विकल्प में पाई ही दिया गया है, और आर क्यू मतलब आर का मान आपको तीन बार रखना है, यानी कि root two multiply root two multiply root two. अब इसको सॉल्व कर लेंगे, रूट टू से रूट टू मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा दो, और दो का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे चार में तो हो जाएगा आठ, आठ बटे तीन, और यहाँ रूट थ्री रहेगा, सॉरी रूट टू रहेगा, और ये पीछे पाई रहेगा, तो आपका आंसर रहेगा eight by three root pi. Eight by three root pi आपका ऑप्शन नंबर ए में आ रहा है, यानी कि ए हम पर टिक लगा के हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने आज आयतन चैप्टर के दस प्रश्न लगाए हैं और हम लोग इस तरह आगे आप प्रश्न लगाते रहेंगे। आप वीडियो को देखते रहिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।